जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY में। दोस्तों आज का जो वीडियो स्पेशली इसमें मैं आपको देने वाला हूँ कुछ गुरु मंत्र, कुछ गुरु ज्ञान, कुछ मूल मंत्र SSC GD की तैयारी के लिए कि कैसे तैयारी करें SSC GD की ताकि आपका नंबर हो सके पक्का। क्योंकि बहुत सारे बच्चे अभी SSC GD के जो रण में उतर गए हैं, उनको पता है कि अब रण मैदान में हम उतर गए हैं तो लड़ने आना चाहिए आपको, ठीक है। सामने सेना कौन सी है उसके हिसाब से आपको लड़ना आना चाहिए। हर एक जगह एक ही प्रकार के काम में नहीं आते। SSC GD का एग्जाम अलग होता है, इससे पहले अगर आपने कोई एग्जाम दिए हैं उनमें और SSC GD के एग्जाम में बहुत फ़र्क है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे मूल मंत्र देने वाला हूँ SSC GD के लिए, केवल उनको आपको ध्यान में रखना है। गारंटी है मेरी आपके पास में आपका 101% सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन आपको जो मैं बातें बता रहा हूँ उनको मद्देनजर रख के ही आपकी आगे की तैयारी करनी है। तैयारी करते समय किन किन बातों को आपको ध्यान रखना है, किन किन चीज़ों पर विशेष फोकस करना है, वो चीज़ें मैं बताने वाला हूँ SSC GD के लिए। क्योंकि SSC GD का पैटर्न मैं आपको बता दूँ कभी चेंज नहीं होता, उसका बदलाव नहीं होता। अब एक छोटी सी बात अगर मैं आपको बताऊँ कि अगर आपको गाय खरीदनी है और आप भैंस के मोल भाव पूछोगे, यानी जहाँ पर भी जाओगे कि बोलोगे भैंस कितने रुपये की, का पचास हज़ार की, लाख की, तो गाय थोड़ा ना खरीद पाओगे। गाय के लिए आपको गाय का ही मोल पूछना पड़ेगा। इसीलिए बात ऐसी है कि अगर आपको SSC GD की तैयारी करनी है दोस्त, तो SSC GD के गुरु ज्ञान ही सीखने पड़ेंगे। SSC GD की कैसे तैयारी करें, यही बातें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसे आप तैयारी नहीं कर पाओगे। किताबें हज़ारों बच्चे पढ़ते हैं, लाखों बच्चे पढ़ते हैं। SSC GD के जब फॉर्म फिलअप हो गए ना, अस्सी लाख के समथिंग फॉर्म फिलअप हो गए, अस्सी लाख में से जब पेपर फाइट करके जो बच्चे निकलेंगे ढाई से तीन लाख। ऐसा क्यों होता है? तैयारी तो सभी करते हैं, तैयारी आप भी कर रहे हो और भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं SSC GD की, लेकिन कईयों के नंबर आ जाते हैं, कईयों के नहीं। आपने कई ऐसे उदाहरण देखे होंगे आपके गांव में, आपके शहर में, आपके आसपास में, जहाँ पर होता क्या है कि कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो एक दो महीना तीन महीना तैयारी करते हैं और वो नंबर निकाल लेते हैं, और जबकि कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनको आज सालों साल बीत गए, आज कई साल हो गए तैयारी करते हुए और उनका नंबर नहीं आता। उनमें एक चीज़ और मैं बता दूँ, अगर आप उनसे कोई क्वेश्चन करोगे, चाहे जीके का कर लो, मैथ का कर लो, साइंस का कर लो, जीएस का कर लो, किसी का भी कर लो, वो आपको झट से आंसर बता देंगे। लेकिन फिर उनको पेपर में क्या हो जाता है, पेपर में उनके नंबर क्यों नहीं आते? ऐसे आपको मैं कई सैकड़ों उदाहरण दे सकता हूँ और देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपके आसपास में भी ऐसे बहुत सारे बच्चे होंगे, बहुत सारे आपके दोस्त होंगे, मित्र होंगे, जिनको आप कोई भी क्वेश्चन पूछो, किससे भी रिगार्डिंग, हिस्ट्री से, ज्योग्राफी से, पॉलिटिकल से, मैथ से, रीजनिंग से, हिंदी से, वो आपको झट से आंसर देंगे। और जिस दिन उनका पेपर होता है उस दिन उनका मुँह मुँह इतना छोटा सा होता है। उसका रीज़न क्या है दोस्तों? जब उनको इतना आता है फिर भी वो पेपर फाइट नहीं कर पाते, उसका रीज़न क्या है? तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि उसका रीज़न क्या है, और आप ऐसी गलती ना करें, आप ऐसी चूक ना करें कि जिसकी वजह से आपका भी जिस दिन पेपर दे के बाहर निकलो तो मुंह इतना सा रहे। मुंह इतना होना चाहिए कि स्माइल चेहरे से अगले दस आदमी आपको देख के हंस पड़े। इतनी चेहरे पे स्माइल, इतना प्राउड होना चाहिए जिस दिन पेपर दे के बाहर निकलो। और वो कैसे होगा उसके लिए मैं आपको बताऊं। सबसे पहले बात की वो क्या गलती करते हैं वो बच्चे, जिन बच्चों को बहुत कुछ आता है फर्स्ट बात, वो और कॉन्फिडेंस हो जाते हैं, पहली बात। और कॉन्फिडेंस कैसे कि वो हर एक बुक को उठाएंगे और सोचेंगे अरे इसमें तो मेरे को सब आता है, इसमें इसमें भी मेरे को सब आता है, इसमें इसमें भी मेरे को सब आता है। और वो पढ़ने में रुचि उनकी धीरे धीरे कम हो जाती है एग्जाम के टाइम, क्योंकि उनको लगता है कि मैंने जो बुक पढ़ ली उसमें मेरी तैयार हो गई। ऐसा नहीं है। एक चीज़ दूसरी, उन बच्चों के वो क्या करते हैं, टफ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा याद करते हैं, ठीक है, और SSC GD का जो लेवल है उसको मद्देनजर नहीं रखते। वो केवल एक बुक ले लेंगे, उसमें पढ़ते रहेंगे, उसका हर एक लेवल पढ़ते रहेंगे। अरे जो बुक बनाई जाती है ना वो ऑल इन वन के लिए होती है। जैसे अगर लूसेंट की एक बुक है तो वो सभी कंपटीशन के लिए है। आपको डिसाइड करना है कि उसमें आपके काम के लायक चीज़ कौन सा है, ठीक है, वो तो सभी के लिए है। तो आपको डिसाइड करना है कि उसमें आपके काम के लायक चीज़ कौन सी है जिससे आपको फ़ायदा हो, जिससे आपको डायरेक्ट फ़ायदा हो। ये नहीं कि आप पूरी किताब ही पढ़ना को, पूरी किताब पढ़ डालोगे फिर भी नंबर आएगा नहीं, क्योंकि पूरी किताब तो याद होने से रही। दिमाग सभी में उतना ही है जितना आप में है, जितना है मेरे में। लेकिन होता क्या, जो शार्प बच्चे होते हैं, जो इंटेलिजेंट, जो दिमाग वाले बच्चे होते हैं, कम पढ़ के जो नंबर लाते हैं, वो क्या करते हैं, वो चीज़ पढ़ते हैं जो उनके काम की है। भाई काम निकालने से मतलब है, हमको तो सांप भी ना मरे, लाठी भी ना टूटे, हैं, सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे, हमको ऐसा काम करना है। तो और ऐसा काम करने के लिए सबसे पहले हमको ये चीज़ सोचनी होगी कि SSC GD का लेवल क्या है, उस लेवल का ही पढ़े। तो वो बच्चे क्या करते हैं, काफ़ी टिपिकल मटेरियल पढ़ते रहेंगे, अपना दिमाग खपाते रहेंगे, उनको आता रहेगा, लेकिन जब एग्जाम होगा उसमें बहुत ईजी लेवल आ जाएगा और उनको वो पता ही नहीं, इसकी वजह से फिर वो फिर इतना मुंह छोटा कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको जो सबसे पहली बात याद रखनी है, पहले तो कभी भी अपने अपने आप में और कॉन्फिडेंस नहीं होना है कि मुझे सब आता है। दूसरी बात आपको जो ध्यान रखनी है वो ये कि SSC GD का जो लेवल क्या है, ठीक है, आगे मैं आपको बताऊंगा कि तैयारी कैसे करनी। दूसरी बात इस पे कि SSC GD का जो लेवल है वो लेवल क्या है, वो लेवल आपको पता होना चाहिए। लेवल कैसे पता होगा, ओल्ड पेपरों से आपको लेवल पता होगा कि ओल्ड पेपर में किस प्रकार के क्वेश्चन आए हुए थे, उनमें जीके के किस लेवल के क्वेश्चन आए हुए थे, उससे आपको पता चलेगा कि इसका ओल्ड लेवल क्या है। उसके बाद में आपको जो तीसरी बात ध्यान रखनी है वो ये ध्यान रखनी है कि कौन सा सब्जेक्ट मेरा सबसे कमज़ोर है। दूसरे का नहीं देखना कि वो किस सब्जेक्ट को ज़्यादा पढ़ रहा है। होता क्या है कि बहुत सारे बच्चे, ज़्यादातर लोग है ना, ये बोलते हैं कि मैथ की अच्छे से तैयारी करो या रीजनिंग की अच्छे से तैयारी करो। वो क्यों बोलते हैं, मैं भी ये बात बोलता हूँ, क्योंकि ज़्यादातर जो बच्चे होते हैं उनका मैथ और रीजनिंग वीक होता है, इसलिए उनको बोलते हैं। लेकिन क्या पता आपका मैथ और रीजनिंग अच्छा हो, अब आपका जीके वीक हो और आप भी मैथ रीजनिंग में लगे पड़े हो। तो तीसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपका कौन सा सब्जेक्ट, आपका कौन सा कोना है जो वीक है, उस कोने पे आपको ज़्यादा फोकस करना है। उस कोने पे कब फोकस करना है वो भी मैं आगे बताऊंगा। चौथी बात, जब आपको ये इतनी चीज़ें पता हो जाती हैं, फिर आपको पढ़ने में रुचि दिखानी है, तो जो आपका सबसे कमज़ोर सब्जेक्ट है उसको अभी तैयार करना है, यानी अभी से पहले उसको तैयार करना है जो कमज़ोर है, और जो बढ़िया है उसको और शानदार करना है वो बाद में। तो पहले कमज़ोर पे फोकस करना है, क्योंकि अगर कमज़ोर की वजह से आप रह गए तो फिर बहुत नुकसान उठा जाओगे। दोस्तों अब मैं सबसे पहले आपको बताऊं कि पढ़ने का तरीका क्या है। जिन बच्चों की मैथ और रीजनिंग कमज़ोर है, जिन बच्चों की मैथ और रीजनिंग कमज़ोर है, वो इस बात को मेरे को ध्यान मतलब कान खोल के सुन ले अच्छे से, पूरा ध्यान से सुन ले इस बात को कि जिन बच्चों की मैथ और रीजनिंग कमजोर है, जिनको मैथ बहुत कम समझ में आती है या रीजनिंग बहुत कम समझ में आती है, या जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन की, उनको मैथ और रीजनिंग बहुत कम समझ में आती है, मुझे पता है। तो अगर आपको भी ऐसी प्रॉब्लम है कि आपको मैथ बिल्कुल समझ में नहीं आती या कम समझ में आती है, तो आपको क्या करना, सबसे पहले मैथ और रीजनिंग के जो इजी क्वेश्चन जो आप कर सकते हो, यानी जिनको देख कर आप सीख सकते हो, यूट्यूब के माध्यम से सीख सकते हो या किसी कोर्स से सीख सकते हो या बुक से आप सीख सकते हो, तो सबसे पहले आपको इजी इजी क्वेश्चन सीखने हैं। हार्ड क्वेश्चनों के लिए आपको डिमोटिवेट नहीं होना। होता क्या है कि आप जैसे मान लो औसत प्रश्नावली के क्वेश्चन कर रहे हो, आपने पहले टेन क्वेश्चन कर लिए क्योंकि इजी इजी थे, उसके बाद में इलेवन क्वेश्चन से उसमें टफ आने लगे, टफ क्वेश्चन आएंगे आपका दिमाग खराब हो जाएगा, आपको आएंगे नहीं, आपके समझ में नहीं आएंगे, तो फिर आप क्या करोगे, बुक रख दोगे, अरे मेरे समझ में नहीं आता। तो इसलिए आप कभी अपना कॉन्फिडेंस लूज ना करें। इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण जरूरी है कि आप पहले इजी क्वेश्चन, जितने भी इजी क्वेश्चन हैं उनको करिए। जो इजी क्वेश्चन होते हैं उनको करने से क्या होगा कि आपकी एक तो स्पीड बनेगी, मैथ में रुचि आएगी और बार बार क्वेश्चन करने से आपकी स्पीड शार्पनेस आएगी दिमाग में, तो जल्दी आप कैचअप करोगे, जल्दी से जल्दी आप सीखने की कोशिश करोगे, बहुत जल्दी आप क्वेश्चन करने की आपकी जो स्पीड है वो बढ़ जाएगी। इसीलिए सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको कौन से क्वेश्चन करने हैं, जो इजी क्वेश्चन होते हैं हर एक प्रश्नावली के, चाहे कोई सी भी प्रश्नावली हो, चाहे कितनी भी प्रश्नावली हो, उनके पहले औसत ले लीजिए, फिर साझा, चक्रवृद्धि ब्याज, साधारण ब्याज, जितनी भी ये प्रश्नावली है उनके पहले इजी क्वेश्चन ले लीजिए, इजी क्वेश्चनों को आप तैयार करिए। अगर आपके इजी क्वेश्चन तैयार हो गए तो उससे आपके वर्गमूल तैयार हो जाएंगे, घनमूल तैयार हो जाएंगे, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, मल्टीप्लाई शार्प हो जाएंगे। जब ये चीज़ें आपकी इतनी अपने आप ऑटोमेटिकली अपग्रेड होगी तो फिर आप डिफिकल्ट क्वेश्चनों की तरफ जाओगे तो वहाँ पे भी आपको सफलता मिलने लग जाएगी और धीरे धीरे आप डिफिकल्ट क्वेश्चन भी करने लग जाओगे, आपको पता भी नहीं चलेगा और डीमोटिवेट नहीं होगे। सबसे मेन बात है कि आप डीमोटिवेट नहीं होगे किसी भी कंडीशन में अगर आप इस टेक्टिक से मैथ को सीखोगे। ये मेरी गारंटी है कि आप कभी भी डिमोटिवेट नहीं हो। रीजनिंग में भी यही फॉर्मूला यूज़ करना है, जो क्वेश्चन आप कर पाते हो पहले उनको करिए। उससे क्या होगा कि एक महीने में आप इजी इजी क्वेश्चन जब सीखोगे ना तो उससे आपके दिमाग क्या है मैथ मिलाने की इच्छा करने लग जाएगा, आपको उसकी इच्छा शक्ति जाग जाएगी, आप में मल्टीप्लाई करने की क्षमता आ जाएगी, डिवाइड करने की क्षमता आ जाएगी, ये जो जितने भी टेबल्स है ये लर्न हो जाएगी और वर्गमूल घनमूल ये इनके याद हो जाएंगे। इसलिए सबसे पहले इस प्रकार से आपको मैथ की तैयारी करनी। अब बात करते हैं जिन बच्चों की जीके कम समझ में आती है या जीके बहुत कम याद होती है, ये बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम होती है कि सर भूलते बहुत जल्दी है। वो क्यों बोलते हैं, जब भी वो जीके की किताब लेके बैठते हैं ना, उनका ख्याल कहीं और रहता है और वो जीके पढ़ तो रहे हैं, पेज पलट रहे हैं, लेकिन उनका ख्याल एक जगह नहीं रहते। सबसे पहले जीके के लिए चाहिए आपकी तन्मयता, निरंतरता के साथ में आपकी तन्मयता यानी एकाग्रता की, मतलब आपको एक ही जगह फोकस करके फिर तैयारी करनी। वो तैयारी कैसे होगी, उसके लिए सबसे पहले आपको मतलब स्वस्थ होना है। थकावट से अगर आप जीके पढ़ोगे कोई मतलब नहीं। इसलिए जब भी आप सो के एक मिनट, दस मिनट, बीस मिनट, आधा घंटा सो के जब भी उठे तब जीके की बुक ले, साथ में नोटबुक अवश्य ले। नोटबुक में वो चीज़ें आप नोट करें जो चीज़ आप पढ़ने वाले हैं, ठीक है। जिस चीज़ को आप पढ़ने वाले हैं सबसे पहले जिस टॉपिक को लेना है उस टॉपिक को नोटबुक में लिख ले और तन्मयता के साथ पढ़े। तन्मयता से के साथ पढ़ने से फ़ायदा क्या होगा कि आप एकाग्रता से किसी भी चीज़ को कंटिन्यू जब पढ़ोगे तो वो धीरे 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 रिपीटेशन से याद होगा। दोस्तों एक ही बार पढ़ने से किसी को याद नहीं होता। आपको लगता है कि अभी ये मैंने हिस्ट्री का टॉपिक पढ़ा है, मेरे को याद नहीं हो रहा, ये किसी को याद नहीं होता। एक बार पढ़ने से किसी को याद नहीं होता, बार बार जब रिपीटेशन होता है ना तब याद होता है। एक बार पढ़ लेने से अगर याद होता तो फिर तो हर कोई मास्टर आईपीएस बन जाता, किसी को याद नहीं होता। सभी का दिमाग इतना ही है, इतना ही दिमाग है सभी का, ठीक है। लेकिन रिपीटेशन बड़ी चीज़ होती है। तो आपको जब जीके पढ़ते हो तो सबसे पहले क्या करना है, उसका पॉइंट बनाना जो टॉपिक पढ़ रहे हो उसको, और नोटबुक साथ में लेनी है। और जब सो के उठो नींद से दिन में, तो तब आप जीके लेना, और टॉपिक वाइज भले ही कम पढ़ना, यानी पेज कभी काउंट नहीं करना, एक पेज भी पढ़ लेना, दो पेज, आपको जितना इंटरेस्ट है उतनी देर जीके पढ़े, एक पेज दो पेज कितना भी पढ़े, एक टॉपिक दो टॉपिक, जितना आपको इंटरेस्ट है उसका पॉइंट टू पॉइंट नोट करते रहिए, उसमें जो खास खास बातें। फिर एक बार क्या करना है, जब आप बुक बंद करो तो उन खास खास बातों को एक बार वापस से पढ़ लो, या रात को सोते टाइम उनको एक बार वापस से पढ़ लो। धीरे धीरे आपकी कैपेसिटी, आपके दिमाग की जो क्षमता है वो बढ़ती जाएगी। इस प्रकार से तैयारी करनी है आपको SSC GD की दोस्तों। और ये मैं आपको मूल मंत्र, एक चीज़ विशेष ध्यान रखना, लेवल पहचान लेना कि आपके SSC GD में लेवल कौन से आता है, बहुत ही ईजी लेवल आता है, तो इसलिए आपको जो ईजी लेवल के क्वेश्चन है उन पे ज़्यादा फोकस करना है, टिपिकल क्वेश्चनों पे कम फोकस करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखना। बाकी आपको ओल्ड पेपर में टेलीग्राम ग्रुप में भी सेंड कर दूंगा, तो जो बच्चे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं उन लिंक नीचे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ जाएंगे। जय हिंद, जय भारत।